नमस्कार दोस्तों, pran IAS में आपका एक बार फिर से स्वागत है। मैं लोकेंद्र आप सबके बीच पॉलिटी की क्लास लेके उपस्थित हूँ। पिछले दस दिनों से मेरी क्लास नहीं चल पा रही थी, जिसका रीज़न था होली में घर गया था और थोड़ा सा तबीयत भी ठीक नहीं थी। बाकी कुछ क्लास शेड्यूल थे इधर उधर, तो आज से शुरू करते हैं। हो सकता है कल परसों फिर ना लगे मेरी क्लास, लेकिन जितना टाइम मिलेगा मैं तेज़ी से कवर करूँगा। तो हमने कितना कर लिया था, नाइन्टी एट्थ आर्टिकल हमने कर लिया था। तो हम, मैंने बताया था कि हम इसमें शुरू करेंगे इस वाले बैच में कि सारे आर्टिकल एक बार क्लियर हो जाएं, ठीक है। तो फास्ट फॉरवर्ड में और थोड़े-थोड़े आर्टिकल करवाऊंगा ताकि आप ना दोबारा से जाके घर पे रिवाइज करें। अब जैसे एक आर्टिकल के अंदर ना कई क्लासेस होते हैं, जैसे इसको क्लास बोलते हैं। अगर मैं कहूँ कि आर्टिकल नंबर नाइन, तो एक क्लास होगा, फिर इसके बाद सब क्लास होगा। तो ये पढ़ना मैं बताया था, इसको कैसे पढ़ेंगे। उन्नीसवें आर्टिकल के क्लास नंबर वन और सब क्लास ए या परंतुक बोलेंगे और उप परंतुक। तो हिंदी बोलना ठीक नहीं होगा, अगर हम इसको हिंदी में बोलें तो अनुच्छेद उन्नीस के परंतुक एक और उप परंतुक ए होगा, ठीक है। तो हिंदी में थोड़ा सा, हिंदी हमारी राष्ट्रभाषा है, लेकिन मैं ये कहूँगा कि परंतुक उप परंतुक यूज होता नहीं है कहीं। तो इसको ऐसे पढ़ते हैं कि नाइनटीन्थ आर्टिकल के क्लास वन और सब क्लास ए में। तो इसी तरह इसमें भी सब सब क्लास और क्लास होंगे। मैं जो पीटी ओरिएंटेड है ना, चूंकि ये क्रैश कोर्स है, तो एक आर्टिकल के अंतर्गत क्या-क्या इंपॉर्टेंट है वो मैं बताते हुए चलूँगा। तो कोई क्लास और सब क्लास डिस्कस नहीं करूँगा, क्योंकि कई में पाँच छः क्लासेज आ जाएंगे और वो इंपॉर्टेंट होते नहीं हैं। हमें केवल मैचिंग वाले आते हैं ना, वो कभी आते हैं क्वेश्चन में, ना पीटी में ना मेंस में, कहीं नहीं आते हैं, इसलिए हम उस पर नहीं जाएंगे। हम एक एक आर्टिकल को पकड़ेंगे और उस आर्टिकल में मेन मेन चीज़ें क्या दी गई हैं उसको हम डिस्कस करते हुए चलेंगे, ठीक है। Neeraj Kumar, good evening. Good evening Neeraj भाई। चलिए तो शुरू करते हैं। तो पहला आर्टिकल आज का है नाइन्टी नाइन। अब नाइन्टी नाइन आर्टिकल कहता क्या है, क्योंकि ये पूरा जो प-, हम लेके चल रहे हैं वो चल रहा है संघ का मैटर। तो जो भी इस आर्टिकल के अंतर्गत आएगा, हम पांचवा पढ़ रहे हैं ना, जो पार्ट है वो पांच पढ़ रहे हैं। तो पढ़ने का तरीका क्या होगा कि पांच के अंदर सारे संघ की कार्यपालिका, संघ का जो मंत्रिपरिषद, सदन, सब संघ के हैं। तो जैसे सदस्य लिखा तो ये किसकी बात कर रहा है, ये संसद के सदस्य, क्योंकि संसद की जो संघ की विधायिका है उसे क्या कहते हैं? संसद कहते हैं। तो सदस्यों का मतलब संसद के सदस्यों की बात की जा रही है। तो ये शॉर्ट में लिखा है हेडिंग, चूंकि आप लोग भी ऐसे ही अपना नोट्स बनाइएगा, मैं नोट्स लास्ट में प्रोवाइड करवा दूंगा। We are Indian, good evening, good evening. चलिए शुरू करते हैं। तो अब हम कहाँ थे? गणपूर्ति वाले पे। अब जो आर्टिकल नंबर जो 100 है ना, वो पूरा डिपेंडेंट है कि आ, कितने लोग मिनिमम होंगे तो सदन की कार्यवाही चलेगी। तो मैंने लोकसभा का एग्जाम्पल ले लिया कि लोकसभा में कुल सदस्य संख्या कितनी है, पहले थी 550 प्लस दो, प्लस दो कहाँ से थे? एंग्लो इंडियन समुदाय के लोगों को रखना था। जब संविधान संशोधन हुआ 104 वाला, उसमें एंग्लो इंडियन वाले को बढ़ाया नहीं गया 10 साल के लिए। मतलब क्या हुआ कि अब एंग्लो इंडियन के सदस्य लोकसभा में नहीं आएंगे। तो अब हम अगर देखें तो कितने सदस्य बचते हैं? 550। अब 550 सदस्यों का हम क्या निकालें? एक बटा दस। तो 550 का एक बटा दस पचपन। तो मिनिमम 55 सदस्य अगर लोकसभा में होंगे तभी सदन की कार्यवाही चलेगी, अन्यथा कर्तव्य है उसका लोकसभा के अध्यक्ष का कि वो कार्यवाही को चलने ना देगा या स्थगित कर देगा, जो भी उसका निर्णय होगा। तो ये हो गया 100 नंबर का आर्टिकल। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। ठीक है, अब आगे आता है स्थानों का रिक्त होना। अब स्थानों का कौन सा स्थान, हम क्या पढ़ रहे हैं? लोकसभा के सदस्य और राज्यसभा के सदस्य। इन सदस्यों के स्थान को रिक्त कब माना जाएगा? इसमें पहला कंडीशन आता है, सपोज करते हैं कि आ, कोई एग्जाम्पल लेंगे तब समझ में आएगा। हम लेते हैं कोई व्यक्ति है जो राज्यसभा का अभी सदस्य है, एग्जाम्पल लेते हैं, मानते हैं कि अभी सोनिया गांधी राज्यसभा की सदस्य हैं। एग्जाम्पल ले रहा हूं, अब पता नहीं है कि नहीं, मुझे नहीं पता। ठीक है, सपोज करते हैं कि सोनिया गांधी राज्यसभा की सदस्य हैं और वो लोकसभा इलेक्शन हो रहा है जो, उसमें वो जीत जाती हैं, मतलब जब मई या जून में जो भी रिजल्ट आएगा उसमें वो लोकसभा से भी जीत जाती हैं। तो कोई सदस्य जो दोनों सदनों का सदस्य हो सकता है कि नहीं, ये पहला क्वेश्चन उठेगा। दूसरा, कोई सदस्य लोकसभा में है सदस्य और वो किसी राज्य की विधानसभा में भी सदस्य हो जाता है, या उल्टा करते हैं, कोई सदस्य विधानसभा में सदस्य है और वो लोकसभा के लिए लड़ता है इस साल और वो जीत जाता है, तो इन दो केसों में क्या होगा? इसमें कहा गया कि इसके लिए तो संस, जो हमारी संसद है वो व्यवस्था करेगी, माने संसद कानून बनाएगी और कानून के तहत ये तय किया जाएगा। सर उन्नीसवीं लोक उन्नीसवीं लोकसभा का चुनाव नहीं हो रहा है नीरज जी, अठारहवीं लोकसभा का चुनाव हो रहा है और ये 543 सीटों पर ही हो रहा है। ठीक है, चलिए तो मैं जो समझा रहा था कि कब स्थान को रिक्त माना जाएगा, अगर कोई सदस्य किसी एक सदन का सदस्य है पहले से और वो दूसरे सदन के लिए भी चुन चुन लिया जाता है, तो ये संसद तय करेगी कि उसे किस सदन का सदस्य माना जाएगा और कौन सदस्य, किस सदन की सदस्यता रिक्त हो जाएगी। मतलब अगर सोनिया गांधी यहाँ भी चुन ली जाती हैं, यहाँ भी चुन ली जाती हैं, तो ये संसद तय करेगा कि कौन से सदन की सदस्यता इनकी जाएगी, क्या वो राज्यसभा के सदस्य नहीं रहेंगी या वो लोकसभा, क्योंकि एक टाइम पे दोनों की सदस्यता नहीं रह जा सकती। तो इंपॉर्टेंट माना गया है अभी तक जो चल रहा है कि जो पीछे वाला सदन था ना, अगर उन्होंने यहाँ से त्यागपत्र नहीं दिया और चुनाव लड़ गई, ठीक है, तो 10 दिनों के अंदर उसे या तो इसका, जैसे उसने जैसे ही चुनाव जीता तो 10 दिनों के अंदर ही उन्हें अपना त्यागपत्र यहाँ देना होगा, तभी वो यहाँ चुनाव उनका, उनकी सदस्यता बनी रहेगी लोकसभा में, नहीं तो वो राज्यसभा के सदस्य रहेंगी, ये वाला उनका कैंसिल हो जाएगी सदस्यता, ठीक है। उसी तरह से विधानसभा और लोकसभा या राज्यसभा जो भी है, जितने सदन है, तो इस वाले में भी सेम कंडीशन है कि 10 दिन के अंदर आपको अपनी जो पिछली सदस्यता है वहां से त्यागपत्र दे के ही आप लड़ेंगे, ठीक है। तो इस वाले में केस दूसरा है, जैसे विधानसभा के सदस्य हैं तो पहले उन्हें अपना त्यागपत्र देना पड़ेगा, फिर वो लड़ेंगे, तब उनको सदस्यता चुनी जाएगी। तो किन कंडीशंस में स्थानों का रिक्तीकरण होगा, ये उसमें पूरा एक प्रोफार्मा दिया गया है, ठीक है। अब ये प्रोफार्मा अगर आप संविधान में पढ़ेंगे तो हर जगह लिखा है कि संसद तय करेगी, ठीक है। एक और चीज है यहाँ पे, जब पचासीवां संविधान संशोधन होता है, ठीक है, सॉरी अंठानवा, उन्नीस सौ पचासी में आता है, ठीक है, 1985 में ये आता है, कौन सा, 58 वाला। तो इसमें क्या किया जाता है कि जैसे ना पहले क्या होता है, आया राम गया राम, एक जो सदस्य थे संसद के, वो बार बार अपना सदस्यता चेंज कर रहे थे, इधर उधर कर रहे थे। तो वहां पे राजीव गांधी की सरकार ने एक कानून लाया, एक अधिनियम बनाया, एक्ट बनाया कि कब इनकी सदस्यता जाएगी जो दल बदल कर रहे हैं। तो दल बदल कानून के आधार पर आप इसे पढ़ते हैं अनुसूची 10 में। तो जो अनुसूची 10 के तहत जिनकी सदस्यता चली गई है उनकी वजह से भी स्थानों का रिक्तीकरण हो जाएगा। जो बहुत दल बदलते हैं ना, इसको मैं समझाऊंगा आगे एक बार, फिलहाल मैं समझा रहा हूं कब उसकी रिक्ति मानी जाएगी, संसद के सदस्यों में रिक्तियां कब मानी जाएंगी, ठीक है। नीरज कुमार, आप तो 550 बता, अरे भाई समझो आप, मैं क्या बता रहा हूं, चुनाव होता है 543 सीटों पे, ठीक है। मैक्सिमम सदस्य संख्या कितनी होगी? जैसे मैं कहूं कि नोट जारी करने का अधिकार आरबीआई देती है किसको, सॉरी आरबीआई को नोट जारी करने का अधिकार है, तो नोट वो मैक्सिमम 10,000 तक जारी कर सकती है, लेकिन फिलहाल 500 का ही नोट जारी किया जा रहा है।
ठीक है, तो मैक्सिमम सदस्य संख्या है, इतनी सीटें हैं, क्योंकि हमारा कुछ एरिया क्या है, कब्जाया गया है ना, तो जो हमारे एरिया कब्जा लिए गए हैं वहां हम कैसे चुनाव करवा सकते हैं। तो भारत को एक सॉवरेन, सॉवरेन स्टेट है, दिखाना पड़ता है कि हमारी इतनी सीटें हैं वहां पे, जो जिसको हम गुलाम कश्मीर बोलते हैं या इधर चाइना वाला जो हिस्सा है अक्साई चीन वाला, वहां हम चुनाव थोड़े लड़वा सकते हैं। लेकिन हमने अपने संसद में दिखा दिया है कि हम वहां मान के चलते हैं, इतनी सदस्यता है हमारी वहां पे। चुनाव भले ही ना करवाएं, कुछ सीटें वैकेंट रह जाती हैं क्योंकि वह विवादित जगह है। अगर समझ में आ गया है नीरज तो फिर क्लियर करिएगा। ठीक, तो ये हम समझ गए कि स्थानों का रिक्तीकरण कब माना, कब लोकसभा और राज्यसभा में स्थानों को वैकेंट कर दिया जाएगा। आप भले ही उस सदस्यता के लिए चुन लिए गए हों, तब भी आपका स्थान क्या कर दिया जाएगा, रिक्त कर दिया जाएगा। एक कंडीशन और यहाँ लिया, लेके आई जाती है स्थानों के रिक्तीकरण में, अगर आप 60 दिनों तक, ठीक है, याद रखिएगा एक चीज और क्या जोड़ा गया, अगर आप लगातार 60 डेज तक, ठीक है, सदन की कार्यवाही में नहीं बैठते हैं, जैसे लोकसभा की कार्यवाही शुरू है और आप 60 दिनों तक लगातार एब्सेंट रहते हैं उस पूरी कार्यवाही में, तब भी अध्यक्ष क्या कर सकता है, आपकी सदस्यता छीन सकता है। समझ में आया? अब उसमें जो जितने टाइम सदन नहीं चलेगी वो डेज काउंट नहीं होंगे। और एक और कंडीशन लगाई गई है कि लगातार 4 दिन अगर सदन स्थगित रहती है तो वो 4 दिन के बाद वाला टाइम भी काउंट नहीं होगा। जितने दिन तक संसद, अब सपोज करते हैं कि लोकसभा 10 दिन के लिए स्थगित है, तो 10 दिन के स्थगन वाला जो कार्यकाल है उसे काउंट नहीं किया जाएगा। ठीक है, इसको आप पढ़िएगा, समझ में आएगा। ठीक, आगे चलें। अब आ रहा है स-, स-, सदस्यता। सदस्यता क्या है, लोकसभा और राज्यसभा वाला, उसके लिए निरर्हताएं क्या हैं। अब निरर्हता का मतलब क्या हुआ कि कौन से कंडीशन है जब इनकी सदस्यता क्या होगी, स्थगित कर दी जाएगी। तो आप पढ़ते होंगे कि वो भारत, वह भारत का नागरिक हो, उसकी उम्र ये हो, जो ठीक है ना, ये सारी पढ़ते हैं। एक तो अगर वो अर्हता पूरी नहीं करें, ठीक है, वो किसी और देश की नागरिकता ले लें और हमारे देश में आके विधायक और सांसद हों, ठीक, तो ये सारी कंडीशन जो अर्हता में आती हैं कि क्या होने पर उन्हें संसद का सदस्य रहते हैं, रहना चाहिए, अगर ये छीन लिया जाए तो निरर्हता बन जाती है। समझ में आया? आगे से मैं इसे ट्राई करूंगा कि इंग्लिश में हो, अगर मैं समझा पा रहा हूं तो, कि किन कंडीशन में उनकी सदस्यता छीन ली जाती है वो चीजें बता रहा है। एक तो है कि रिक्ति, और कब छीन ली जाएगी। तो रिक्ति वाला तो था कि वो योग्य थे, वो लोकसभा राज्यसभा में दोनों चुने गए थे, अब उसमें से कौन सी सदस्यता छीनी जाएगी। इसमें है कि लोकसभा के सदस्य तो थे, लेकिन कुछ ऐसे काम वो कर देंगे जिसकी वजह से लोकसभा की सदस्यता छीनी जाएगी, जैसे वो किसी और देश की सदस्यता ग्रहण कर लें। अब वो कनाडा की सदस्यता अक्षय कुमार ग्रहण कर लें, भारत में विधायिका या, अ, किसी और चीज में, अ, सेलेक्ट हो जाए, तो उनकी सदस्यता छीन ली जाएगी। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। सदनों की, अब इसमें सारे कंडीशन है, वो भारत का नागरिक हो, उम्र, ये सारी वाले, ठीक है, 102 में ये सारे आते हैं। आगे चलते हैं। सदस्यों की निरर्हता संबंधी प्रश्नों पर निर्णय कौन लेगा? तो ये जो 102 नंबर में निरर्हता है सारी, कि कौन से कंडीशन, जिसमें दसवीं अनुसूची वाला भी इसमें शामिल हो जाएगा, ये वाले भी निरर्हता ही है, ठीक है, कई चीजें हैं उसमें, मैं बस समझा रहा हूं आपको। 103 इंपॉर्टेंट है क्योंकि निरर्हता तय कौन करेगा, तो ये राष्ट्रपति को अधिकार दिया गया है कि आप हटाएंगे उस सदस्य को, लेकिन चुनाव आयोग से क्या करेंगे आप, सलाह लेंगे। तो चुनाव आयोग की सलाह पर राष्ट्रपति घोषित करेगा कि ये जो व्यक्ति है जो लोकसभा या राज्यसभा में सेलेक्ट हुआ है, इसकी सदस्यता रद्द कर दी जाए, ठीक है। तो राष्ट्रपति को अधिकार है कि वो <coughs> राष्ट्रपति को अधिकार है कि वो चुनाव आयोग से सलाह ले, चुनाव आयोग इलेक्शन कमीशन से सलाह लेगा, और अगर इलेक्शन कमीशन ये मान लेता है कि हाँ ये सदस्य जो है इसने कुछ गड़बड़ी की है, इसने सदस्यता बेईमानी से ली है, किसी न किसी तरह की बेईमानी की है और ये सदस्य रहता है, रह गया है, तो राष्ट्रपति उसको उसके पद से हटा देंगे, ठीक है। अब चलते हैं 104 नंबर पे। 104 नंबर क्या कह रहा है कि अनुच्छेद 99, अभी पीछे मैंने पढ़ाया शपथ और प्रतिज्ञान वाला, ये वाला, अभी इसको मैंने पढ़ाया था शपथ और प्रतिज्ञान वाला पूरा अनुसूची 3 बताया था मैंने। तो वो क्या वो कह रहा है कि अनुच्छेद 99 के तहत शपथ या प्रतिज्ञान करने से पहले बैठने और मतदान करने के लिए, अब इसको पूरा पढ़ते हैं, इसमें कई चीजें हैं ना, तो मिस्टेक ना हो जाए। अब इसको समझते हैं, ठीक है। भाषा संविधान की बहुत टफ है, समझने में ज्यादा मजा आएगा। अब इसको समझते हैं क्या कह रहा है कि कोई व्यक्ति है जिसने या तो शपथ और प्रतिज्ञान नहीं लिया, ठीक है, बिना शपथ और प्रतिज्ञान लिए वो लोकसभा या राज्यसभा में कोई सदस्यता ग्रहण करता है, मतदान भी देता है, उन सदनों में बोलता भी है, मत भी देता है, सारे अधिकार यूज कर रहा है, लेकिन उसने क्या किया, ना तो शपथ लिया और ना ही प्रतिज्ञान किया, और उसने संसद के सारे काम किए, वो बैठने का अधिकार, मतदान करने का अधिकार, सब कुछ यूज कर रहा है, लेकिन उसने शपथ और प्रतिज्ञान नहीं लिया था। ऐसे ना एक केस हो चुका है, एक मंत्री थे, उनका नाम मुझे नहीं याद आ रहा है, उन्होंने शपथ लिया ही नहीं और अपना मंत्रालय चलाने लगे। बाद में किसी को पता लगा कि इन्होंने तो शपथ लिया ही नहीं था। तो इसमें प्रावधान किया गया है कि जितने दिन तक आपने संसद की उस कार्यवाही को पूरा किया है, उनका 5 दिन बाद या 6 दिन बाद पता चल गया था कि इन्होंने शपथ नहीं लिया है, तो उतने दिन 500 रुपया पर डे के हिसाब से, 500 रुपया पर डे के हिसाब से फाइन लगता है।
ठीक है, तो ये फाइन है कि आपको शपथ और प्रतिज्ञान आपको लेना ही पड़ेगा। तो अगर आपने 99 के तहत शपथ या प्रतिज्ञान कोई एक काम नहीं किया और आपने संसद की सदस्यता ले ली, ठीक है, भले ही आप मंत्री ना हो, सदस्यता ले ली, संसद में आप बैठने लगे, भाग लेने लगे, सब कुछ वोटिंग वोटिंग अधिकार सारा आपने ले लिया, लेकिन आपने संसद की सदस्य शपथ और प्रतिज्ञा नहीं किया था, तो आपके ऊपर जितने दिन आपने कार्यवाही में भाग लिया उतने दिन क्या होगा, पांच सौ रुपये पर डे के हिसाब से फाइन देना पड़ेगा। समझ में आया? तो ये फाइन है एक तरह का। इसमें लिखा नहीं है, मैं कई चीजें लिखता नहीं हूं कि आप लोग भी थोड़ी सी मेहनत करिए और घर पे जाके थोड़ा पढ़ा करिए। अभी मैं जितने आर्टिकल पढ़ा रहा हूं ना उसको एक बार पढ़िएगा, क्योंकि मैंने जो समझा दिया अब आपको समझ में आएगा। ठीक है, इसीलिए मैं क्या बोला हूं, मैं दस आर्टिकल मैक्सिमम लेके आऊंगा, क्योंकि मुझे पता है जब स्पीड बढ़ानी होगी तो मैं एक घंटे पढ़ा दूंगा। ठीक है, अभी ये सारे चूंकि ये इंपॉर्टेंट इसलिए हैं, संघ वाला राज्य में रिपीट होता है, तो राज्य वाला मैं बीस बीस तीस तीस आर्टिकल एक दिन में पढ़ा दूंगा, क्योंकि यही रिपीटिशन होगा राज्य वाले में। ठीक है, फिर अगर हम जिस दिन सुप्रीम कोर्ट पढ़ेंगे तो हाई कोर्ट में कई चीजें रिपीटेड होती हैं, तो ये रिपीट होंगी आगे भी, उस टाइम में तेजी से आगे बढ़ूंगा। फिलहाल आपको ये समझ में आ गया हो कि फाइन वाले 104 में ना फाइन की बात की गई है कि अगर कोई बिना शपथ या प्रतिज्ञान किए संसद की सदस्यता ले, भाग ले, मत दे, सारे अधिकार यूज करे तो उस पर फाइन लगेगा। पर डे के हिसाब से कितना, पांच सौ रुपये। अगले आर्टिकल पे चलते हैं। चलिए अगला आर्टिकल है, यह है क्या, संसद और उसके सदस्यों की क्या है शक्तियां, विशेषाधिकार और उन्मुक्तियां। किन चीज उन्मुक्तियां मतलब किन चीजों से उन्हें छूट दी गई है। अब इसको समझते हैं। अब संसद के सदन, सदन मतलब लोकसभा, राज्यसभा, और उसके सदस्यों, सदस्यों मतलब एमपीस और समितियों। अब संसदीय समितियां कई बनती हैं, ये आगे आएगा उसमें हम पढ़ेंगे कि शक्तियां क्या हैं और विशेषाधिकार क्या हैं। तो देखिए इसमें कुछ नहीं है, इसमें कहा गया है कि संसद की जो शक्ति है ना, एक आर्टिकल नंबर 102 में एक चीज छूटा है, मैं भूल गया, अभी अचानक याद आया है मुझे। इसमें ना लाभ का पद एक वर्ड यूज किया जाता है, ठीक है। अगर वो लाभ का पद कोई धारण कर रहा है, 102 में पढ़िएगा, ये चूंकि मेंस में कभी प्री पीटी में तो नहीं आता, मेंस में आता है। तो लाभ का पद क्या होता है कि जिसके लिए वह अब ऐसा पद जिसका प्रयोग वो दूसरी जगह कर सकता है अपनी निजी संपत्ति बढ़ाने के लिए। समझ में आ रहा है लाभ का पद का मतलब। अब सपोज करते हैं हम राज्य के अंतर्गत एनटीपीसी में नौकरी कर रहे हैं, ठीक है। अब वो लाभ का पद है क्योंकि एनटीपीसी से उसको पैसे भी मिल रहे हैं और एनटीपीसी में अगर वो एमडी है तो पता नहीं कितने लोगों के, के कई अधिकार वो बाधित कर सकता है या टेंडर दे सकता है किसी को। एनटीपीसी बड़ी कंपनी है, पांच हजार करोड़ रुपए तक के टेंडर वो दे सकती है।
तो वो टेंडर, ये सारे लाभ के पद हैं। मैं कोल इंडिया में कोई पद पर धारण करता हूँ और मैं भारत का विधायिका का पद भी धारण करूँ, ऐसा नहीं हो सकता। अगर आप लाभ का पद कोई धारण करते हैं जिसमें आपको निजी संपत्ति मिल रही है और बहुत सारा पावर मिल रहा है, तब भी आपकी निरर्हता होगी अगर आप चुन लिए जाते हैं लोकसभा के लिए तो। ठीक है, वो मेरे दिमाग से उतर गया था, इसको थोड़ा सा जोड़ लीजिएगा आर्टिकल 102 में, क्योंकि फोन आ गया ना बीच में तो कई चीजें माइंड से स्लिप हो गई हैं। ठीक, तो लाभ का पद वाला याद कर लीजिएगा। हाँ, तो ये हम पढ़ा रहे 105 पढ़ रहे थे। तो 105 में बस एक चीज याद रखिएगा कि संसद की कार्यवाहियों में जो भी बातचीत होती है उसके लिए, अब जैसे आप देखते होंगे संसद में कुर्सी लेके कोई मार रहा है, ठीक है, संसद के अंतर्गत वीडियो देख रहे हैं लोग, सो रहे हैं लोग, हर एक तरह का काम, ठीक है, लोकसभा की कार्यवाही में मारामारी तक हो जाती है, धक्का मुक्की सब कुछ, अजीब अजीब बातें, गाली गलौज सब कुछ हो जाती हैं। तो लोकसभा के अंदर, वर्ड यूज जो कर रहा हूं वो सुनिएगा, लोकसभा के अंदर की गई कार्यवाहियों या अपशब्द यूज किया गया या कुछ भी कहा गया, इसके लिए न्यायालय क्या करेगी, दंड नहीं दे सकती। ठीक है, तो लोकसभा स्वतंत्र है, उसके लिए दंड उसका अध्यक्ष या उपाध्यक्ष दे सकता है, अध्यक्ष के ना रहने पर। लेकिन उनकी कार्यवाही के दौरान लिए गए निर्णय के दौरान कोई भी, वो समिति हो या उसके सदस्य हो, इसके लिए दंड न्यायालय नहीं दे सकती, वो स्वतंत्र हैं। आपने देखा होगा मारामारी तक हो जाती है लेकिन कोई दंड नहीं दिया जाता। वो क्या होता है, अध्यक्ष 10 दिन के लिए उनको बर्खास्त कर देता है कि अब सदन की कार्यवाही में भाग नहीं ले सकते। तो बहुत गंदे गंदे काम हुए हैं हमारे सदनों में अभी 70 सालों में पिछले, लेकिन आपने न्यायालय द्वारा किसी को ये दंड वंड देते हुए नहीं सुना होगा। तो इनको उन्मुक्ति मिली है, विशेषाधिकार है ये उनका। अब इस पे जो प्रतिबंध लगा है वो प्रतिबंध लगा है आर्टिकल 121 में। ठीक है, आप किसी भी चीज के ऊपर बोल सकते हैं। अभी 121 हम आगे पढ़ेंगे, लेकिन इसको समझ लेते हैं कि असीमित अधिकार नहीं है, आप कुछ भी नहीं बोल सकते संसद में। संसद, संसद के सदस्यों पर एक प्रतिबंध है कि आप कुछ भी नहीं बोल सकते। अब वो प्रतिबंध क्या है, वो आर्टिकल 121 में लिखा गया है। अगर आर्टिकल 21 में कहा गया है कि सुप्रीम कोर्ट या हाई कोर्ट का कोई जज, ठीक है, किसी मामले पे सुनवाई कर रहा है, तो वो सुनवाई के दौरान, जैसे अभी आ, क्या नाम है इनका, अभी किसी ने बताया ना कि जो नाम मेरे दिमाग से स्लिप हो रहा है, नागेश्वर कोई महिला है जिन्होंने अब अभी बताया कि नोटबंदी जो था वो ब्लैक मनी को वाइट किया गया है। अब सोचिए कितनी बड़ी बात वो बोल रही हैं, लेकिन इस पर संसद में बात नहीं हो सकती। तो जज क्या करेगा, जज जब किसी मामले की सुनवाई कर रहा होगा उस दौरान उसने कुछ भी बोला है, उसके बोलने पर संसद में बातचीत नहीं हो सकती। संसद में बातचीत किसी जज के ऊपर तभी हो सकती है जब उसे हटाया जा रहा है, नहीं तो चूंकि जज भी क्या कर रहा है, कार्रवाई कर रहा है ना वो, तो वो अपने एरिया में स्वतंत्र है।
वो कुछ भी बोल सकते। राम मंदिर पर चार लोगों का एक निर्णय था और एक व्यक्ति का अलग निर्णय था, तो उसके ऊपर संसद में बातचीत नहीं हो सकती। तो जजों को भी उन्मुक्ति दी गई है, जजों के भी विशेषाधिकार हैं। जैसे इनका विशेषाधिकार है, सदन के अंदर कुछ भी बोल सकते हैं, वैसे जजों को भी विशेषाधिकार दिया गया है। समझ में आया? अगर किसी को नाम पता हो उस महिला जज का जिन्होंने परसों उनका निर्णय आया के शायद परसों या तीन दिन पहले चर्चा हो रही थी कि उन्होंने बताया था कि जो नोटबंदी का मामला है वो ब्लैक मनी को वाइट किया गया था, डीमोनेटाइजेशन वाला मामला। उन्होंने आरोप लगाया है कि जो भी सरकार थी उसने ब्लैक मनी को वाइट किया था उस दौरान बहुत बड़े स्केल पे। ठीक है, तो अब आप ये समझ गए होंगे कि संसद के अंदर जो भी कार्यवाहियां होती हैं उन कार्रवाइयों के ऊपर न्यायपालिका में आप नहीं जा सकते। आगे चलते हैं, 106 नंबर, ये क्या है? सदस्यों के वेतन और भत्ते। तो ये कहता है 106 नंबर कि संसद के जो सदस्य हैं, जो लोकसभा या राज्यसभा के हैं, इनके जो वेतन और भत्ते होंगे वो संसद द्वारा ही निर्धारित किए जाएंगे। ठीक है, तो सदस्यों के वेतन और भत्ते कौन निर्धारित करेगा? संसद खुद निर्धारित करेगी। तो आप देखते होंगे केजरीवाल अपनी जगह पे जब राज्यों की बात पढ़ेंगे, केजरीवाल ने दिल्ली में एक सदस्य का वेतन लगभग तीन लाख कर दिया था, तो वहां एक विधायक तीन लाख रुपए पर मंथ पाता है, वो केवल केवल वेतन होता है, भत्ते और बहुत ज्यादा मिलते हैं उनको, फोन छूट मिलता है, घर आवास सब कुछ मिलते हैं, वो भत्ते हैं, अलाउंस बहुत तरह के अलाउंस मिलते हैं उनको। ठीक है, तो हम आज इतना ही पढ़ते हैं, दस बारह पंद्रह, मतलब एक पूरा सेक्शन खत्म कर देंगे। कल वाले में क्या है? ठीक, कल विधायी प्रक्रिया पूरा देखेंगे, कितने तरह के विधेयक होते हैं, धन विधेयक, वित्त विधेयक, ये सारे देखेंगे। तो कल का हम, चूंकि कल वाली क्लास थोड़ी सी इंटरेस्टिंग होगी, इससे भी ज्यादा, ये ना थोड़े से डिफिकल्ट हैं, समझ नहीं आते हैं आर्टिकल, इसलिए मैंने आज कम ही आर्टिकल लिए हैं। अगर कल मैं यहाँ उपस्थित रहा, तबीयत ठीक रही तो जरूर क्लास लूंगा, नहीं तो पाँच तारीख से मैं क्लास कंटिन्यू करूंगा। तब तक के लिए मिलते हैं फिर आगे, धन्यवाद।